हल्यों स्टूडेंस दिस सुर्वितिवारी और वाचिंग यूर फेवरेट एजुकेशनल चैनल मैगनेट ब्रेंस वेल हम पढ़ रहे हैं साइन्स क्लास सेविंत का साइन्स जिसमें हम आपको बता रहे हैं चैप्टर नमबर 15 लाइट हम पढ़ चुके हैं लाइट के बारे मे हम पढ़ चुके हैं कि किस-किस तरहें के मिरर रोते हैं हम्ने बीडर के बारे में देखा हमने नहीं देखा हो आप हमारे पुराने वीडियोες पर जाएं और सैट पर जाईए और आपको यह सारी जो टॉपिक्स है वो मिल जाएंगे अब आज कौन सा टॉपिक हम कवर करेंगे आज हम करेंगे लेंस ओके अब जैसे ही वर्ड लेंस में बोलती हूं तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है आपने खेल खेल में कई बार लेंस का में सबस्क्नाइब से कर पा रहे हैं यह कर पा रहे हैं आप अपनी आखों में लगे हूए लेंस की मदद से जी हाह की देकैनल कि मदद से क्या होती है है और आप उसको देख पाते हैं क्षा और मीकल होBox है और आपने कहा देखा मैंगनिटाइग नास य Uts किया ही होगा कई बार आप ने खेल खेल में पेपर को जला करके देखा होगा कि आप ढूप में गए आपने पेपर रखा और उसकी क्या करते हूं उसकी मदद से आप काघस को जलाने की कोशिश करते हैं तो आप लेंस के कई बाहर मिल चुके हैं वाखिफ से इसे तो आज जैसे कि spectacles में जो आप हमारे spectacles अपर लगाते हैं specs अपर जिसको short में बोलते हैं जो आप चश्में लगाते हैं उसमें भी lenses का use होता है ठीक है जैसे किसी को दूर का नहीं दिखता तो आपन क्या कहते हैं कि आप जनरली कई लोग बोलते हैं कि मुझे दूर का नहीं दिखता कोई बोलता मुझे पास का नहीं दिखता तो इसकी problem कौन सॉल्व कर सकता है इसकी problem सॉल्व करते हैं lenses तो अभी जैसे मैंने आपको last class में दो तरीके के mirror पढ़ाए थे असी तरीके से लंसे दो तरीके की आप पढ़ोगे ओंकेव कञर्भ इस की बाते हैं कई लोग by पैक्शन से लगाते हैं कही लोगों की आखों की जो थूड़ीबहुत दिक्कते रहती हैं कि कुछ हमें दिखाई नहीं देडा पास का या दूर का तो इसके लिए विए contact lens लगाते हैं उन सभी में lenses होते हैं and magnifying glasses तो आपने देखे ही होंगे इन सभी में lenses का use होता है तो आइए जानते हैं कि lenses actual में क्या हो होता है lens actual में एक transparent curved surface घुटी है ठीक है जैसे mirror अगर मुझे mirror जब हम पढ़ रहे थे तो जब भी मैं आपको diagram बना करके बता रही थी तो वो किस तरह किका था कि अगर हम convex की बात करें तो पीछे की तरफ इसमें इसकी जो surface वो painted होती थी और concave के case में क्या होता था यह वाली surface इसकी painted रहती थी ठीक लेकिन अब हम किसकी बात करें लेंस की बात कर रहे हैं तो लेंस कैसा होगा lens is a transparent curved surface ठीक है lens is a transparent curved surface made up of high quality glass और transparent plastic ठीक है यह जो lenses होते हैं वो या तो glass की मदद से या फिर हम plastic की मदद से बनाते हैं Like curved mirrors, lenses are also of two types. Curved mirror की तरह जो आपके lens होते हैं वो भी दो तरीके के होते हैं जैसा मैं आभी आपको बता रहे ही थी Convex lens, it is thicker in the middle and thinner on the edges. जो convex lens हैं वो किस तरीके के बनते होंगे? Convex lens जो होते हैं वो बीच में जो रहते हैं वो काफी मोटे रहते हैं और जो उनकी edges होती होगी वो कैसी होती है? Thinner, edges मतलब यह जो इस हिस्सा है ठीके? यह convex mirror की बात करें, जो इसकी edges हैं वो पतली रहती है और जो इसका middle portion रहता है वो थोड़ा सा thick होता है Okay, and concave में क्या होता है? वो बीच में से पतला thinner होगा और उसकी edges ठिकर होगी यह दोनों point आपको बहुत अच्छे से याद रखना है ठीके? कि lenses जो है वो दो तरीके के होते हैं एक ओगा आपका convex जिसका बीच का portion काफी ठिकर होता है और बहारीक portion जो उसकी edges होती है वो thinner होती है Concave की में बात करूँ तो उसमें अगर आप lens बना रहे हैं concave तो बीच का portion thinner और edges कैसी होती है? Ages होती है उसकी थोड़ी सी मोटी या फिर ठिकर ओके तो चलिए जानते हैं कि concave convex जो आपका lens है वो क्या होता है ठीक, so convex mirror को आप देशे देख रहे हो, क्या देख रहा है आपको? कि जब भी कोई light rays पर पढ़ रही है तो वो एक focal point पर जाकर के meet कर रही है मिल रही है और इस तरह से disperse हो जा रही है यह क्या concept है? यह क्या diagram है? इसको चलिए थोड़ा और आगे चलके मैं आपको समझाती हूँ वेल अब आपको जो एक दो शब्द है ठीक है वो याद रखने है वो है आपका एक तो optical center और principal line ठीक है? अब यह जो सारी चीज़े है ना यह optical center या principal line इनसे related और जादा theory part या और जादा इनसे related जो application है या जो इसको समझना है आपको वो थोड़ी आगे वाले हम class में समझें लेकिन अभी आपके लिए जरूरी है कि आप इन दोनों शब्दों को एक तो आपका optical center ठीक है और principal line यह क्या होती है इसको समझ लें ठीक है? मान लीजे कि मैंने इस तरह के के दो glass लिए या lens का बात कर रहे है तो इस तरह से अपने दो lenses लिए या glass की ही अपन बात करते हैं ठीक है spherical अब मैंने क्या किया इन दोनों को मिला दिया ठीक है तो जब यह दोनों मिल जाएंगे इस तरह से ठीक है तो इनका जो बीच वाला पोर्षण आपको बनता हुआ दिखेगा ठीक है एक ये बना और एक ये यह कहलाएगा आपका कौन सा पोर्षण ये कहलाएगा अब अगर मैंने इनको थोड़ा सा दूर कर दिया, तो ये जो बन रहा है, ठीके, ये बनता है आपका कौन? केव मिरर, ठीके, इसका मतलब कि अगर यहां पे सेंटर पॉइंट अपन बनाए, ठीके, तो ये जो सेंटर पॉइंट कहलाता है, उसको हम कहते हैं उसका उप्टिकल सेंटर, ठीके, यहां इसका उप्टिकल सेंटर कहां पर आ रहा है, इनका उप्टिकल सेंटर यहां पर आ र कॉन्वेक्स की बात करें तो उनका जो एजेज होती है वो कैसी होती है थिनर होती है और मिडल पोर्शन कैसा होता है ठिक होता है ठीक है किसकी बात कर रहे थे अपन कॉन्वेक्स की तो अगर आप डाइग्राम देख रहे हो तो उसमें आपको यह क्या दिख रहा है यह आपको आ रहे हैं और एकियस यहां और जो जो डोनों मिलकर जो बना रहे है पोस्ण वह उसका मिडल परोचन होगा तो यह पोर्शन उसका ठ्र Hoş होगा और आज आपकी कैसे होंगी पतली होँगे यहाँ क्या करना है हमको रोला jarawan क्या सब्सक्राइब क्या आप इस टारे से दूर कर दें तो यह जो सकृ मिलाएंगे उसकी ठीक है यो कि लेंस का जो center point होता है वो उसका optical center कहलाता है अभी कैसे क्यों form होता है C1 क्या है C2 क्या है इसको detail में थोड़ा आगे हम समझते हैं आगे आने वाली classes में आप समझोगे फिलहाल आपके लिए जो समझना जरूरी है वो यह है कि अगर आप concave की बात करोगे या convex की बात करोगे त Caio-convex वह होगा जिसकी जो अगर को सदो आप इसे चीज को एको याद रख पाएंगे को कि दोनों मिलने से मोटाई थोड़ी जादा हो गई तिक स्तोरी जादा हो गई इसलिए ये जादा क्या है ठिक है एस कंपेर टू इनकी एजस के ये एज के ठीक है ना तो ये डाइग्राम इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखने के लिए है अब दूसरी चीज इनका जो सेंटर पॉइंट है उसको हम क्या कहते हैं अप्टिकल सेंटर और जिससे मिलकर ये बनी हुई है ठीक है या सेंटर से होकर जाने वाली लाइन जो होती है ठीक है वो क्या कहलाती है प्रिंसिपल लाइन इन दोनों शब्दों का याद रखना ज़रूरी है ओके चले तो अब आगे चलते हैं दा लाइन जोर्निंग दे सेंटर अफ तो स्फेर्स ओफ विच दे टू साइड्स ओफ लेंज आर अपार्ट इस कॉल्ड दा प्रिंसिपल एक्सिस या प्रिंसिपल लाइन जैसा मैं आपको बता रही थी जो दो लाइन उन दो स्फेर को बन मिला रही है जिसकी मदद से यह आपका लेंस है वो बन रहा है उसको हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस वो दो स्फेर्स उनके बीच का जो पॉइंट है वो पॉइंट अन दोनों बीच के पॉइंट को जिस एक्सिस से हम मिलाते हैं उसको प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं इस केस में यह औ recoils होता है और concave होता है Convex कैसे दिखेगा Concave कैसे दिखेगा समझ जाएंगे Convex मतला बीच में मोटा बाजु बाजु का उसे पतला बाद साइड जोसकी घेसे पतली तुदम हो वसका पत्ला एज वाजु खैसा रहेगा थोड़ा सा गहरा मोटा रहेगा ठीक हिए इसो आप देखते हैं कोंशosion के बाले में तो कॉण्वेक सैन्सको हम क्या कहते हैं कॉनवेक्स लेंस के क्या कहलाता है अब अब इसको मिरर के बिल्कुल भी imagine मत करिए क्योंकि थोड़ा opposite वर्क हो जाता है लेंस के केस में और मिरर के केस में ठीक है आप यह समझे कि convex lens हम एक अलग ही चीज़ पढ़ रहे हैं ओके lens क्योंकि अलग ही है mirror अलग चीज़ है so okay so convex lens is called the converging lens अब converging मतला मैंने आपको पहले भी समझाया था जब आपको mirror में बता रही थी ठीक है कि जब बहुत कोई चीज़ light separated हो और जाकर के एक point पर मिल जाए तो convex lens जो है यहाँ पर वो क्या होता है वो होता है converging lens ठीक है the parallel rays of light falling on convex lens converge at a point on the other side of the lens अब obvious सी बात है lens है जिसका दोनों side क्या है colored नहीं है ठीक है बतलब transparent है तो जब एक side से light ray इस पर जाकर के पड़ती है तो क्या होता है जब एक side से जाकर के ऐसे lenses पर light पड़ती है तो ये light को क्या करता है उन lights को क्या करेगा दूसरे side पर जाकर के एक point पे जाकर के focus कर देगा इसलिए उस point को आप focal point कहते हो ठीक है? Convex lenses को converging कहते हैं Converging का मतलब क्या होता है? कोई फैली हुई अगर raise है उन्हें concentrate करके अगर आपन एक point पर लाकर के incident कर दे तो converging कहलाता है Convex lens यही करता है क्या करता है? इस तरीके के lens पे जब light raise आकर के मिलती है तो यह उसे merge करके एक point पर लेकर के आ जाता है ठीक है? The parallel raise of light following on the convex lenses converge at one point on the other side of the lens ठीक है? Lens के दूसरे हिस्से पे converge हो जाती है Right? So, this point is called the principal focus or focal point यह जो point है जहाँ पर आकर यह मिलती है इसको हम focal point कहते है ठीक है? और lens और focal point के बीच के distance को हम क्या कहते है? focal length कहते है Okay? focal point कहाँ पर होता है? अगर आपसे कोई जनरल पूछे या exam में आपसे पूछा जाए कि lens में focal point क्या होता है? तो focal point मतलब जहाँ पर light-raise concentrate हो करके मिलती है ऐक point पर जाकर के या convex lens में जब light-raise को वो converge करके एक point में लेकर के आता है तो उस point को जहाँ पर वो सारी raise मिलती है उसको हम क्या कहते है? उसको हम कहते है focal point और जहाँ focal point बनता है और जहाँ mirror रखा होता है उस और lens रखा होता है उसके बीच के point उसके बीच के distance को हम कहते हैं उसकी focal length ओके तो focal length का मतलब समझ में आया और focal point का मतलब हमें समझ में आया this point is called the principle focus ओके यह किसके बारे में समझ रहे हम हम समझ रहे हैं यह convex lens के बारे में आये देखते हैं कि concave lens क्या कह रहा है concave मतलब जिसमें cave बनी हो बीच का portion thinner और आजुबाजुका कैसा होता है it thicker okay so a concave lens is a diverging lens of divert कर दे मतलब diverge मतलब फैला दे okay यह just opposite किसका होगा convex का होगा convex क्या करता है एक जगे मिला देता है ठीक है और जिसको अपन converge कहते हैं ठीक है converge कर देता है converging lens and concave क्या होता है concave diverging lens होता है यह दोनों point आपको बिलकुल याद रखने है ठीक है तो ray of light falling on concave lengths are bent away from its principal axis प्रिंसिपल axis क्या होती है focal length से focal point से जाने वाली उसका center point होता है उससे जाने वाली जो axis है यह जो blue वाली आपको दिख रही है ठीक है यह क्या कहलाती है अपनी principal axis ठीक है जो focal point है sorry जो center point होता है आपके lens का beach का point वहां से अगर आप एक line को खीचोगे तो वह axis कहलाती है कौन सी principal axis तो ray of light following on concave lenses ठीक है जब भी कोई light इस तरीके के concave lens पर आकर के पढ़ती है तो वह bent हो जाती है क्या होती है bent अब आप जब देखोगे ना तो आपको अगर इस तरह के lenses में तो आप यह देखोगी कि जो light है आपको virtually कैसे दिखाई देती है हम हमारा दिमाग यही समझता है कि एक ही point पर आ रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं होता are bent away from its principal axis अपनी axis से bent हो जाएगी if you look through the lens these ray will appear to converge at one point अगर आप इस तरह के image is formed on the same side as the object and it is virtual erect and timeless okay so as इसके साथ क्या होता है कि जो भी image इसमें formed होती है यह जो भी image इस तरह के lens से बनती है वो same side पर ही बनती है ठीक है क्योंकि कैसी दिख रही है हमें एक point पर मिलती हो दिखती है ठीके ना band हो गई images तो सारी यहां से अगर आप देखोगी तो रहे आपको कैसी नज़र आगी कि पूरी जगे पर एक ही जगे इसका मतलब जब भी कोई rays पर फॉल होती है तो वह क्या हो जाती है बैंट हो जाती है ठीक है और साथ में आप यह याद रखेंगे कि जो भी image से formed होती है वह कैसी होती है वह same side पर form होगी पहली चीज़ और दूसरी चीज़ कैसी होगी इरेक्टेड होगी वर्चुल होगी लेकिन टाइम इनिस्ट होगी ओके सो अब हमी देखते हैं कि एक्च्वल में कैसे काम करते हैं दोनों लेंसे वी हाव लॉन्ट दा लाइट रेवल इना इस ट्रेट लाइन ठीक है हमने क्या पढ़ा था कि जो लाइट है ठीक है वह स्ट सफ लाइट है उसकी मदद से आने वाली लाइट रेस कैसी मिलती हमें स्ट्रेट लाइन में चलती हुई लेकिन अगर हम लेंसे का यह मिरर्स का यूज करें तो यह अपनी डारेक्शन को चेंज भी कर सकती है ठीक है तो हावेवर वन लाइट एंटर्स फ्रॉम वन मीडियम तो अने डारेक्शन चेंज वेल आपने कई बार देखा होगा ठीक है कि आप जब लाइट रे कहीं पर पड़ती है तो आपको उसकी कुछ डारेक्शन कुछ यह जैसी बैंट होती हो भी नजर आती है कि यह आता है जब मीडियम टू मीडियम चेंज करती है ठीक है जब कहते हैं बेंडिंग ओफ लाइट क्या कहते हैं बैंडिंग ओफ लाइट रिफलेक्शन नहीं बेंड होना ऊके वेलइट ऑन लाइट एन्टर थे लेंश फ्रॉम एर इस डारेक्शन चेंज अब इसके लिए दो मीडियम हो गाई एक तो वह आ रही थी और के मीडियम से कहां पर आई आपके lens के medium में तो lens पर जैसे ही आई वह अपनी direction को क्या कर लेगी change कर लेती है in case of convex lens ठीक है convex की बात करें तो in case of convex lens it bends towards the principal axis यह किस तरफ band हो जाती है principal axis की तरफ ठीक है जो भी इसकी principal axis होगी उसकी तरफ जाकर कि यह band हो जाएगी okay and hence this lens is called the converging lens इसलिए इस lens को हम क्या कहते है converging lens कहते है यह जैसे आप याद रखो कि convex lens में क्या होता है कि जैसे ही light ray क्या करती है इसके lens पर पढ़ती है तो यह अपनी principal axis की तरफ band हो करके concentrate हो जाती है एक point पर आकर के तो इसलिए हम इसको converging lens कहते हैं okay and convex के case में क्या होता है इट बैंड अभे from the principal axis यह अपने principal axis से कहां चली आती है दूर चली जाती जो middle की जो axis होती है उस पर ना करके कहीं और बैंड हो जाती है तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं उस case में हम इसको कहते है diverging lens okay तो simple है इसका working अगर आपको समझना है lens का lens का working काफी आसान है कि light ray आपके sun से या फिर light source of light से आया आपने lens पर उसको जब वो incident होती है तो क्या होता है कि दो तरीके की lens हम यूज करते हैं एक तो आपका convex lens और दूसरा concave lens, convex lens के बारे में जैसे मैंने बताया था कि उस पर पढ़ने वाली जो light rays है वो जाकर के principal axis पर एक जगे point पर आकर की मिलती तो इसको focal point कहते हैं ठीक है तो इसलिए हम इसको converging lens कहते हैं और concave की case में क्या होता है concave की case में यह होता है कि जब भी light rays इस तरीके के lens पर आकर के पढ़ती है तो वो क्या होती है disperse हो जाती है band हो जाती है ठीक है मतलब fell जाती है तो इसलिए हम इसको क्या कहते है diverging lens तो मैंने आपको अभी बताया lenses के बारे में convincing के बारे में और Miske Linus के बारे में यह आपको और बहतर समझ में आएगा जब हम आपको एक्टिविटी समझाएंगे क्योंकि उस दोरान में आपको कुछ रियल लाइफ एकजामपने के साह़ बताओंगा की five औरner cities चल्में किस तरह से यूज किये जाते हैं सो आज की यह जो क्लास है आई होप आप में आपको इसमें समझ में आया हो कि कॉन केव क्या है और कॉन्वेक्स क्या है ठीक है तो चलिए next class में हम कुछ और topic को cover करेंगे हम prism के concept को समझेंगे कि कैसे जो light है उसमें seven colors हमें या कुछ colors दिखाई देना शुरू हो जाते हैं okay so मिलते हैं हम हमारी next class में till then आपको हमारी official website पर जाना है www.magnetbrince.com पर जैसे आप उसको क्लिक करेंगे आपको एक screen open हो जाएगी जिसमें आप class select करें आप जिस भी class के हैं वहां के जैसे आप उसको select करते हैं आपको सभी subjects के videos दिखना शुरू हो जाएंगे उसमें आपको जो भी subject पढ़ना उस पर आप क्लिक करिए जो विडियो ओपन होगी उसमें आप देखेंगे कि नीचे आपको कई chapters wise topics नज़र आएंगे आपको जो भी topic पढ़ना है आप उसको क्लिक करें तो आपको एक video lecture दिख जाएगा उस video lecture को आप देखें अगर आपको पसंद आ हा है तो आप उसे like करें share करें subscribe करें वैल हमारे official website को आप हमा अपने दोस्तों के साथ भी share करें क्योंकि हमारे पास kindergarten से लेकर के class 12 तक के सभी classes के videos available हैं ओके तो चलिए मिलते हैं अगली class में till then stay happy stay healthy and thank you so much